Very good morning to all of you, so today we are just going to continue second part of our chapter and that is solid, liquid and gas, okay इसके पहले हम लोगों ने अपना chapter solid, liquid, gas का part 1 complete कर लिये हैं और आज की class में हम लोग part 2 continue करने वाले हैं, okay तो part 2 को continue करने से पहले part 1 में हमने जो जो discuss किया है, उसको हम बहुत ही कम time में recap करेंगे ताकि हमें आज की class को समझने में कोई भी problem ना हो और हमें अपना आज का class अच्छे से समझ आ जाए, okay तो हमारा chapter का heading क्या है, solid, liquid and gas, okay तो हमने देखा था previous class में कि कोई भी चीज जो हमारे चारो तरफ हमें दिखता है उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं matter, ठीक है यह जो panel ही, marker, fan, door, window, mouse, keyboard, phone, everything ठीक है, जो कि हमारे चारो तरफ हमें दिखता है वो सारा चीज किस से बना हुआ होता है, वो सारा substance अपका matter से बना हुआ होता है और matter क्या होता है, तो कोई भी चीज जिसके पास mass हो और वो space को occupy करे उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, matter बोलते हैं, ठीक है और different substance और सारा matter हमारा atom और molecules वाले particle से मिलके बने हुए होते हैं different matter, different types के atom और different types के molecules से मिलके बने हुए होते हैं, ठीक है कोई भी चीज जो हमें दिखता है, ये सारा चीज दिख रहा है, fan, panel, marker, board ये सारा चीज हमें दिख रहा है, और जो चीज हमें नहीं भी दिखता है जैसे कि perfume का smell, air, जो कि अभी हमारे room में भी present है लेकिन हमें दिख नहीं रहा है तो invisible चीज भी आपका matter से बना हुआ होता है, सारा चीज, इस world में जो भी चीज है, जो दिखता है, नहीं दिखता है सब जो चीज के पास mass है और वो space को occupy कर रहा है, वो चीज हमारा matter से बना हुआ है और matter हमारा atom और particle से बने हुए होते हैं और अलग-अलग matter अलग-अलग atom और particle से बने हुए होते हैं और इस world में matter आपको तीन state में मिलते हैं, एक solid, दुसरा liquid और तिसरा gases तो हमने एक के करके तीनों के बारे में कल के class में देखा था कि solid क्या है, liquid क्या है, gas क्या है तो solid उस types के matter होते हैं जिनका definite safe होता है, ठीक है अगर वो rectangular shape में है, तो उनको किसी भी container में आप डालो, वो rectangular shape में ही रहेंगे अगर वो spherical में है, तो किसी भी container में डालो, वो spherical shape में रहेंगे यह marker का जो shape है, इसको हम कोई भी box में रखे, किसी भी shape के box में रखे, क्या इस marker का shape change हो जाएगा नहीं होगा, it means solid have a definite shape, और it also have a definite volume, ठीक है, और उसके बाद हमने देखा था liquids, liquids के पास definite volume होता है, एक लिटर पानी हमेशा एक लिटर ही रहेगा, चाहे उसे आप बड़ा सा बाल्डी में डालो, या छोटे से कोई बिक्कर में डालो, उसका volume same ही रहेगा, ठीक है, लेकिन उसक shape change होता है, अगर आप उसको circular बोतल में डालोगे, तो उसका shape circular हो जाएगा, अगर rectangular में डालोगे, तो उसका shape rectangular हो जाएगा, ओके, यह सब हमने देखा था, और फिर gases, gases के पास नहीं definite shape होता है, और नहीं definite volume, solid के पास definite shape और definite volume, दोनों होता है, liquid के पास definite shape नहीं होता है, उसको जिस container में आप दालोगे, उसी container में वो, उसी container का वो shape ले लेता है, लेकिन उसके पास definite volume होता है, बट gases के पास नहीं definite shape होता है, और नहीं उसके पास definite volume होता है, ओके, और matter यह तीनों form में, मतलब इनको तीन form में किस basis पे हमने define किया, divide किया थ तो उनके बेश के सालिग के सॉलीड मैैटर के पार्टिकल एक दूस्रे से बहुत ज़ादा एक दूसरे से चिपक होता है और गैस में मतलikt कोई दोस ही नहीं होता हुँ एक दूसरे से बहुत अलग-अलग इसके टड़ पॉर्म में रहते हैं ओके फिर हमने देखा कि यह तीनों स्टेट ऑफ मैटर जो है वह आपस में इंटर्चेंजेबल है इसको हमने वाटर की एक्जामबल के थू समझा था वाटर को अगर आप फ्रीजर में रखते हो तो वह क्या हो जाता है यानि लिक्विड शॉलिड में फिर उस सॉलिड को अगर आप बाहर निकाल के रख देगो तो हीट के बज़े से वह वाटर में और वाटर को आप फ्लेम के थू हीट करोगे तो वह गैसे के फॉर्म में चेंज हो जाता है तो यह सब हमने देखा था कि कैसे सॉलिड को लिक्विड लिक्विड को गैसे गैसे को लिक्विड लिक्विड को सॉलिड यह सब यह जो तीनों स्टेट है वो आपस में इंटर्चेंजेबल है यह हमने वाटर के इसामबल के थू देखा था ओके तो यह सब तो पिछले क्ल है physical change and chemical change तो चलिए देखिए physical और chemical change क्या होता है physical change physical change is a change in the appearance or form of a substance but not in its identity physical change उस टाइप्स का change होता है जिसमें softens का appearance वो कैसा दिखता है वो change हो जाता है लेकिन उसका identity change नहीं होता है कहने का मतलब वो जो चीज है वही रहता है अगर water है तो water ही रहेगा ठीक है सिर्फ उसका जो appearance है outer look है उसमें changes आ जाएगा उसका identity वही रहता है इस टाइप्स के change को हम लोग क्या बोलते हैं इस टाइप्स को softens की formation नहीं होती है सिर्फ softens का state change होता है solid से liquid, liquid से gas यह सारा चीज और यह सब melting, freezing, vaporization और condensation का result होता है ओकी overall कहने का मतलब क्या है physical change उस टाइप्स का change है जिसमें कोई नया softens की formation नहीं होती है उसमें original softens ही रहता है सिर्फ उसके state में changes आता है ओके आगे आप लोग example के थूँ इसे और भी अच्छे तरीका से समझोगे जैसे आप देख लो यह जो bottle है ठीक है यह जो cane है coca cola का ठीक है तो यह तो पहले अच्छा मदब सही था पहले कि आप इसको physically आप इसको क्या इसको क्रॉस कर दिया है तो यह जो changes है crossing of cane it is known as a physical change है तो यह cane ही अभी यह coca cola का डबबा ही है इसका identity change नहीं हुआ है लेकिन इसका जो appearance है वो तो change हो गया इसको cross कर दिया गया है तो इस types के change को हम लोग क्या बोलते हैं इस types के change को हम लोग physical change बोलते हैं एंग्जाम्बल अफ फिजिकल चेंज आर crushing of cane, melting of an ice cube, melting of a candle wax, etc. physical change are mostly reversible change, cane का crossing ठीक है फिर अगर आप water का example हो तो water से आप क्या बनाओगे ice बनाओगे freezer के help से ठीक है तो ice भी तो आपका क्या है वो भी तो water है भले वो water के जैसे दीख नहीं है तो water liquid form में generally रहता है ठीक है और ice solid form में होता है तो state का changes आरा है लेकिन उसका identity वो भी तो sto ही है water भी हमारे sto ही है और ice भी हमारे sto ही है मतलब identity same है लेकिन state का changes आरा है इस types के changes को हम लोग क्या बोल रहे है इस types के changes को हम लोग physical change बोल रहे हैं physical change का example आपके syllabus में क्या दिया गया है crossing of cane melting of ice cube melting of candle wakes यह सब हमारा physical change का example है और physical change आपका reverse shival होता है जैसे reverse shival का मतलब क्या होता है आप water से solid बना है water से ice बना है ठीक है तो ice से फिर आप ice को heat करके water बना लोगे मतलब आपस में उसको fit जैसे कि मैंने water लिया water से ice बनाया ठीक है इसको cool करके लेकिन फिर हम क्या कर सकते हैं फिर हम ice से water भी तो बना सकते हैं इसको heat करके मतलब water से ice ice से water तो यह इस टाइप्स की changes को क्या बोला जाता है इस टाइप्स की changes को reverse shival बोला जाता है अगर आपका water ice में जाता और ice से फिर वह वापस कभी water में नहीं आता तो इस टाइप्स की changes को हम लोग इरिवर्षिबल बोलते हैं लेकिन फिसिकल चिंज हमारा रिवर्षिबल है और मेंटिंग अवाटर यह फिर वाटर यह वाटर मेंटिंग अवाटर यह सब चिज की आपका हमेशा यह इस टाइप्स का चेंज होता है जिसमें नया शॉफ्टेंस की formation होती है और वह इरिवर्षिबल होता है और इसका एक्जामपल क्या है बर्णिंग ऑफ ओट भी अमारा केमिकल चेंज के एक्जामपल है अगर आप ओट को वर्न कर दोगे तो वह आईस में राख में कन भाट हो जाता है क्या राख को फिर आप ऊट आने ही ऑनी निल दा आपन आप आ वह तो इस टविस की ऒस्सके चैन्ज स्का हम लोग की िल चंक बोलते हैं और फिसिकल चंझ क्या था कि वह और इस ही तो फिर अफिर र हम आOO को फ estado बना सकते हैं अ तो डिवरशीबल चैन्ज इस टरीजों के चैन्ज कल फिसिकल सुन रहते हैं, okay, chemical change is a change in which one matter changes completely into a different type of matter, chemical change उस टाइप का शेंज होता है, जिसमें एक matter completely अलग matter में change हो जाता है, ठीक है, physical change में एक matter वो completely अलग नहीं हो रहता है, वो water, जैसे water को हम आइस बना रहते तो वो रहते हैं, लेकिन chemical change उस टाइप का शेंज होता है, जिसमें एक matter completely change हो जाता है, other matters में, okay, chemical changes produce a new softens, chemical changes में हमेशा आपका एक नए softens की production होती है, okay, example क्या है chemical change का, example of chemical changes are combustion, burning of any softens, किसी भी softens को अगर हम जला देते हैं, तो क्या फिर वापस उसको हम वैसे ही पा सकते हैं, नहीं पा सकते हैं, उसका identity change हो जाता है, नया softens की formation हो जाती है, और यह change हमारा क्या है, chemical change, तो यह चीज यहाँ पे बोला जारा है कि combustion यानि bonding आपका कैसा change है, यह हमारा chemical change है, boiling of an egg, rusting of an iron nails, this all are example of a chemical change, bonding यानि combustion, iron का rusting और boiling of egg, यह सब हमारा क्या है, यह सब हमारा chemical change का example है, chemical change are irreversible in nature, यह अगर यहाँ से यहाँ A से B बना, तो यह कभी B से A वापस नहीं बनेगा, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को irreversible, अगर A से B बना, तो B से A कभी नहीं बनेगा, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग irreversible बोलते हैं, अगर A से B बना रहा है, और फिर B से A बन जा रहा है, तो इस टाइप के change को, इस टाइप के condition को हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्शिवल, ओके, चेमिकल चेंज हमारा क्या होता है, चेमिकल चेंज हमारा, इस रिवर्शिवल होता हैं, गोट इट, इग्जाम्ल क्या है चेमिकल चेंज का, बनिग अफ ओड इस इन एक्जाम्ल ओप खेमिकल चेंज, ओके, तो हम लोग ने फिसिकल और केमिकल चेंज पर लिया, जैसे जैसे आप हाईर क्लासे में जाओगे, और ने परोगे, physical और chemical change के बारी में अभी तक हमने क्या परः पृजिकल और chemical change इनके बीас का difference क्या था ? physical change उस ताइप्स के change था जिसमें नए soft hands की formation नहीं हो रही थी ठीक है ? और वो 이번 ही वन नेचर शो कर रहा था जिसका example था ? melting of ice, crossing of cane यह सब आमारा physical science का example था melting of candle waves और chemical change क्या होता है तो यह ऐसा change होता है जिसमें softens की formation होती है जो उसका previous identity होता है वो lost हो जाता है और वो irreversible होता है A से B बनता है तो B से A कभी वापस नहीं बनता है और इसका example क्या है burning of wood, boiling of egg, rusting of iron is an example of a chemical change अब जैसे आप higher classes में जाओगे और भी details में physical और chemical change के बारे में आप study करोगे अगे, now we are just going to start another new topic and that is solution अब हम लोग क्या परेंगे, solution के बारे में की solution हम की शे मोलते है When a substances such as sugar or salt is dissolved in a liquid like water, it produces a solution जब आपका substances जैसे की sugar, चिन्नी, नमा यह सारे चीज़ को आप जैसे ही water में यानि liquid में dissolve करते हो यही चीज आपका क्या बनाता है solution solution क्या होता है, जब आप substances such as sugar, salt, यह सारे चीज़ों को liquid में like water में dissolve करते हो तब जाके आपका किस चीज की formation होती है, solution की formation होती है, okay but all substances do not dissolve in a water, example of such substances are paint and grease, oil and candle webs लेकिन सारा चीज जैसे salt, sugar, पानी में dissolve हो जारा था और solution की formation करवा दे रहा था लेकिन सारा softens पानी, excuse me, सारा softens पानी के अंदर dissolve नहीं होता है जैसे कि अगर आप paint को, grease को, sand को, oils को, candle wicks को water में dissolve करोगे तो यह water में dissolve नहीं होगा, okay softens which dissolve in a water are called soluble softens while the softens which do not dissolve in a water are called insoluble softens वैसे softens जो कि water में dissolve हो जाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम लोग soluble softens बोलते हैं वैसे softens जो कि आपका water में dissolve होता है, वो solution क्या होता है, वो हमारा soluble softens होता है और वैसे softens जो कि water में dissolve नहीं होता है, जैसे paint, oil, sand, यह सब water में dissolve नहीं होते हैं तो इस types के softens को हम लोग क्या बोलते हैं, candle wicks, इसको हम लोग insoluble softens बोलते हैं, ओके sugar and salt are soluble in water, while wicks and sand are insoluble in water sugar and salt हमारा water में soluble होता है, जबकी wax और shand हो होता है, वो हमारा water में insoluble होता है sugar, salt, यह हमारा water में soluble होता है, जबकी wax और shand यह सब हमारा water में insoluble होते हैं, ओके आप figure के तो यहाँ पे देख सकते हो, sugar solution यहाँ पे water में sugar को dissolve किया जारा है और क्या बनाया जारा है, sugar solution, वैसे ही हम water में salt को dissolve करके क्या बनाएंगे, salt solution लेकिन अगर हम water में sand को dissolve करने की कोशिज करेंगे, तो sand वहाँ पे dissolve नहीं हो पाएगा तो जो चीज water में dissolve नहीं होता है, उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, insoluble substance और जो चीज आपका water में dissolve हो जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम soluble substance बोलते हैं, ओके some solid dissolve in a liquid, when a solid dissolve in a liquid, it break down into a tiny particles, the tiny particles spread throughout the liquid, कुछ solid भी आपका liquid में dissolve हो जाता है, और जब solid liquid में dissolve होता है, तो कैसे dissolve होता है, तो वो solid break हो के छोटे-छोटे particles बनाता है, और वो particles हमारे liquid में चाड़ो तरफ spread हो जाते हैं और उसे dissolve हो जाते हैं, ओके, the liquids in which solid can dissolve are called solvents, the substances dissolve in a solvent are called solute, in sugar solution, sugar is a solute and water is a solvent, ओके, liquid जिसमें solid dissolve हो जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग solvent बोलते हैं, ठीक है, solvent क्या होता है, जो चीज, जिस चीज के अंदर अगर हमारा softens dissolve हो जाता है, जिस liquid के अंदर हमारा softens dissolve हो जाता है, उस liquid को हम क्या बोलते हैं, उस liquid को हम solvent बोलते हैं, और जिस चीज को हम liquid में dissolve करते हैं, उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम solid बोलते हैं, जैसे आप sugar solution का example लो, ठीक है, तो water में आप sugar को dissolve कर रहे हो, जिस liquid में आप sugar को dissolve कर रहे हो, उसको आप solvent बोलोगे, तो आप water को solvent बोलोगे, और water में जिस चीज को आप dissolve कर रहे हो, जैसे sugar को dissolve कर रहे हो, तो sugar को solute बोलोगे, अगर salt को dissolve कर रहे हो water में, तो salt को solute बोलोगे, मतलब जिस liquid में आपका substance dissolve हो जाता है, उसे हम solvent बोलते हैं, और जिस चीज को हम लोग liquid में dissolve करवाते हैं, यानि solvent में dissolve करवाते हैं, उस चीज को हम लोग solute बोलते हैं, और solute और solvent मिलके आपका क्या बनाता है, आपका solution बनाता है, ओके? water is a good solvent, it is also the most common solvent, water अब का बहुत ही अच्छा solvent होता है, it is also known as a universal solvent, it is very common, now we are just going to discuss solution of gases in a liquid, liquid में gases के solution, ठीक है, अब हम के करेंगे, solution of gases in a liquid, में अच्छा इस डिसल्ब इन water, such as oxygen, nitrogen, carbon dioxide and ammonia in a soft drink, carbon dioxide is dissolved under a pressure, when we open a bottle of soda water, we can see the dissolved carbon dioxide escaping repetitively in the form of bubbles, okay, इस्लाइब में हम क्या परहेंगे, gases का solution of gases in a liquid, तो बहुत सारे gases आपका liquid में dissolve हो जाता है, जैसे की, example क्या है, example है, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, ammonia, यही oxygen हमारा water में dissolve होता है, और dissolve oxygen को aquatic organism use करते हैं, अपने breathing process में, okay, और अगर आप soft drink, cold drink को देखोगे, तो उसमें carbon dioxide आपका dissolve रहता है, soda water में भी carbon dioxide रहता है, और वो carbon dioxide जैसे आप बोतल open करते हो, तो as bubbles बाहर आता है, देख सकते हो, यह carbon dioxide इसमें dissolve है, और जैसे इसको आप अपन करोगे, वो as a bubbles बाहर skip करेगा, water in a lax river and other water bodies has a lot of oxygen dissolve in it, plants and animals living in a water use this oxygen for breathing, ठीक है, lax or rivers वाले water में आपका बहुत ज्यादा oxygen dissolve रहता है, और उसमें रहने वाले जितने भी aquatic organism होता है, plant and animal, वो सब अपने breathing के लिए वही oxygen use करते हैं, ओके, तो आज की class के लिए इतना ही, आज हम लोगों ने क्या पढ़ा, आज हम लोगों ने देखा solution के बारे में, तो solution अपका कैसे बनता है, solute और solvent मिलके हमारा solution की formation करवाते हैं, ओके, solute क्या होता है, जिस softens को आप लोग dissolve करते हो, उस softens को हम क्या बोलते हैं, solute, और जिस liquid के अंदर solute dissolve होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, solvent, और बोथ solute and solvent together make solution, ओके, फिर हमने physical और chemical change देखा था, physical change में आपका नय softens की formation, नय softens की formation नहीं हो रही थी, और chemical change में आय softens की formation हो रही थी, physical change आपका reversible change था, जबके, chemical change हमारा irreversible change था, physical change का example था, crossing of cane, melting of ice, यह सब हमारा physical change का example था, और chemical change का example था, burning of wood, rusting of iron, यह हमारा chemical change का example था, आज के लिए इत्ता है, thank you, have a nice day.